एक ब्रिटिश east india company के अंतर्गत चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री का सिपाही, जिसने एक ऐसे विद्रोह को जन्म दिया जो अंग्रेजी हुकूमत को सौ साल के अंदर ही भारत से उखाड़ फेंका। एक छोटी सी चिंगारी बंगाल से उठी और धीरे धीरे पूरे देश में फैल गई। यह भले ही भारत के स्वाधीनता का प्रथम संग्राम न रहा हो, पर यह क्रांति निरंतर आगे बढ़ती गई और इसका नतीजा यह हुआ कि इस विद्रोह के मात्र सौ सालों के भीतर ही अंग्रेजों को भारत छोड़कर जाना पड़ा। अंग्रेजी हुकूमत ने भले ही उन्हें गद्दार और विद्रोही की संज्ञा दी, पर वह प्रत्येक भारतीय के लिए एक महानायक हैं। वह शख्स कोई और नहीं, सिपाही मंगल पांडे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सूर्या सिंह और आप देखना शुरू कर दिए हैं Surya talk. दोस्तों, आज हम सिपाही मंगल पांडे के जीवन के बारे में बात करेंगे और साथ ही अठारह सौ सत्तावन की उस क्रांति को समझने की कोशिश करेंगे जिसने अंग्रेजी सरकार को हिला कर रख दिया था। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। मंगल पांडे का जन्म भारत में उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के नगवा नामक गांव में उन्नीस जुलाई अठारह सौ सत्ताईस को एक भूमिहार ब्राह्मण परिवार में हुआ था। हालांकि कुछ इतिहासकार इनका जन्म स्थान फैजाबाद को मानते हैं। इनके पिता का नाम दिवाकर पांडे था। भूमिहार ब्राह्मण होने के बाद भी मंगल पांडे सन अठारह सौ उनचास में बाईस साल की उम्र में ब्रिटिश east india company की सेना में शामिल हुए। मंगल पांडे बैरकपुर की सैनिक छावनी में चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री की पैदल सेना में एक सिपाही थे। east india company की रियासत और राज हड़प नीति ने लोगों के मन में अंग्रेजी हुकूमत के प्रति पहले ही नफरत पैदा कर दी थी। सिपाहियों को पैटर्न अठारह सौ तिरपन एनफील्ड बंदूक दी गई, जो कि point five seven seven calibre की बंदूक थी, जो कि पुरानी और कई दशकों से उपयोग में लाई जाने वाली ब्राउन बेस के मुकाबले अधिक शक्तिशाली और अचूक थी। नई बंदूक में गोली दागने के लिए आधुनिक प्रणाली प्रिकशन कैप का प्रयोग किया गया था, परंतु बंदूक में गोली भरने की प्रक्रिया पुरानी थी। नई एनफील्ड बंदूक भरने के लिए कारतूस को दांतों से काट कर खोलना पड़ता था और उसमें भरे हुए बारूद को बंदूक की नली में भरकर कारतूस को डालना पड़ता था। कारतूस की बाहरी आवरण में चर्बी होती थी, जो कि उसे पानी की सीलन से बचाती थी। भारतीय सैनिकों के बीच ऐसी खबर फैल गई कि इन कारतूसों को बनाने के लिए गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया जाता है। उनके मन में ये बात घर कर गई कि अंग्रेज हिंदुस्तानियों का धर्म भ्रष्ट करने पर आमादा है, क्योंकि ये हिंदू और मुसलमान दोनों के लिए नापाक था। भारतीय सैनिकों के साथ होने वाले भेदभाव से पहले से ही भारतीय सैनिकों में असंतोष था और नई कारतूसों से संबंधित अफवाह ने आग में घी का कार्य किया। नौ फरवरी अठारह सौ सत्तावन को जब नया कारतूस देसी पैदल सेना को बांटा गया, तब मंगल पांडे ने उसे लेने से इनकार कर दिया। इसके परिणाम स्वरूप उनके हथियार छीन लिए जाने और वर्दी उतार लेने का हुक्म हुआ। मंगल पांडे ने उस आदेश को मानने से इनकार कर दिया।
और उनतीस मार्च सन अठारह सौ सत्तावन को उनकी राइफल छीनने के लिए आगे बढ़े अंग्रेज अफसर मेजर पर आक्रमण कर दिया। इस प्रकार संदीर्घ कारतूस का प्रयोग east india company शासन के लिए घातक सिद्ध हुआ और मंगल पांडे ने बैरकपुर छावनी में उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का बिगुल बजा दिया। आक्रमण करने से पहले मंगल ने अपने अन्य साथियों से समर्थन का आह्वान भी किया था, पर डर के कारण जब किसी ने उनका साथ नहीं दिया तो उन्होंने अपनी ही राइफल से उस अंग्रेज अधिकारी मेजर को मौत के घाट उतार दिया, जो उनकी वर्दी उतारने और राइफल छीनने के लिए आगे आया था। इसके बाद पांडे ने एक और अंग्रेजी अधिकारी लेफ्टिनेंट बॉब को मौत के घाट उतार दिया, जिसके बाद मंगल पांडे को अंग्रेज सिपाहियों ने पकड़ लिया। उन पर कोर्ट मार्शल द्वारा मुकदमा चलाकर छह अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी की सजा सुना दी गई। फैसले के अनुसार उन्हें अठारह अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दी जानी थी, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने मंगल पांडे को निर्धारित तिथि से दस दिन पूर्व ही आठ अप्रैल सन अठारह सौ सत्तावन को फांसी पर लटका दिया। भारत के लोगों में अंग्रेजी हुकूमत के प्रति अनेक कारणों से घृणा बढ़ती जा रही थी और मंगल पांडे के विद्रोह ने एक चिंगारी का कार्य किया। मंगल पांडे द्वारा विद्रोह के ठीक एक महीने बाद ही दस मई सन अठारह सौ सत्तावन को मेरठ की सैनिक छावनी में भी बगावत हो गई और यह विद्रोह देखते देखते पूरे उत्तर भारत में फैल गया, जिससे अंग्रेजों को स्पष्ट संदेश मिल गया कि अब भारत पर राज करना उतना आसान नहीं है जितना वे समझ रहे थे। इसके बाद ही हिंदुस्तान में चौंतीस हज़ार सात सौ पैंतीस अंग्रेजी कानून यहाँ के जनता पर लागू किए गए ताकि मंगल पांडे जैसा कोई और सैनिक विद्रोह ना करे। यद्यपि अंग्रेज इस विद्रोह को दबाने में सफल हो गए, लेकिन मंगल पांडे द्वारा अठारह सौ सत्तावन में बोया गया क्रांति का बीज नब्बे साल बाद आज़ादी के वृक्ष के रूप में तब्दील हुआ और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम आज़ाद हुए। तो दोस्तों, सिपाही मंगल पांडे की ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप Surya talk चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।